नमस्कार दोस्तों, JagguGyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, KreditBee ने कुछ समय पहले अपना एक नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है जिसका नाम है KreditBee Card, जो एक क्रेडिट कार्ड की तरह ही होता है। इस कार्ड में आपकी एलिजिबिलिटी के आधार पर आपको दस हजार रुपये तक की लिमिट मिलती है, जिससे आप ऑनलाइन किसी भी प्लेटफॉर्म पर शॉपिंग कर सकते हो और इस लिमिट को आप अपने बैंक अकाउंट में भी ले सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर आपको एक महीने का टेन्योर टाइम मिलेगा। आप एक महीने बाद जो भी लिमिट का यूज़ करोगे उसका आसानी से रिपेमेंट कर सकोगे। तो दोस्तों, आप KreditBee Card का यूज़ करना चाहते हो तो आज की वीडियो में हम KreditBee Card को एक्टिवेट करने का पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप बताएंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरह के नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से KreditBee ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। अगर आप ऑलरेडी KreditBee के कस्टमर हो तो आपको अपनी एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद दोस्तों इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो सबसे पहले कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर अपनी लैंग्वेज चूज करनी है। तो यहाँ पर दो लैंग्वेज दी गई है, इंग्लिश और हिंदी। इन दोनों में से आप जिसमें भी कंफर्टेबल हो वो लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेनी है और यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो अब यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन होगा। दोस्तों, KreditBee ऐप कार्ड के अलावा लोन भी प्रोवाइड करती है। तो यहाँ पर लोन का कुछ फ्यूचर बताया है। तो यहाँ पर सिंपली दोस्तों गेट स्टार्ट पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही गेट स्टार्ट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन होगा। यहाँ पर दोस्तों अब आपको लॉगिन या साइन अप करना है। अगर आपका ऑलरेडी KreditBee में अकाउंट बना हुआ है तो यहाँ पर आपको लॉगिन करना होगा, अन्यथा यहाँ पर आपको साइन करना होगा और आपको एक रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करनी होगी। दोस्तों, मैंने ऑलरेडी एक KreditBee के ऊपर वीडियो बना के रखा है जिसमें मैंने लोन के बारे में बताया था और उसी वीडियो में मैंने KreditBee में रजिस्ट्रेशन करके भी बताया था। तो अगर दोस्तों आप एक नए यूजर हो और आपको रजिस्ट्रेशन करने में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप वो वीडियो देख सकते हो। आपको वो वीडियो आई बटन में मिल जाएगा और उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। तो आप वो वीडियो को देख के रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कर सकते हो। तो हमारा यहाँ पर रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी है तो यहाँ पर हम लॉगिन करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों लॉगिन करने के लिए simply login sign up with mobile पर क्लिक करना है। तो अब आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर एंटर करना है और कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही कंटिन्यू करोगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो यहाँ पर ऑटो फिल हो जाएगा। अब यहाँ पर सिंपली सबमिट पर क्लिक करना है। तो जैसे जैसे ही सबमिट करेंगे तो आपके सामने KreditBee का होम पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों KreditBee बहुत सारी लोन प्रोवाइड करती है, जिसमें पहला है फ्लेक्सी पर्सनल लोन, उसके बाद है पर्सनल लोन फॉर सैलरीड और लास्ट में है ऑनलाइन परचेस लोन। दोस्तों ये पर्सनल लोन फॉर सैलरीड और ऑनलाइन पर्सनल लोन दोनों अभी यहाँ पर लॉक रहेगी। दोस्तों पहले यहाँ पर आपको ये फ्लेक्सी पर्सनल लोन लेना पड़ेगा और उसके बाद ही आप उसका टाइम टू रिपेमेंट करोगे तो ही ये दोनों लोन यहाँ पर अनलॉक होगी। तो इसके ऊपर मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है कि कैसे यहाँ से लोन लेना है, तो आप जाके उसे देख सकते हो।
दोस्तों जब मैंने उस वीडियो बनाया था तब मुझे बारह सौ पचास रुपये की लिमिट मिली थी, वो लिमिट यहाँ पर शो कर रही है। दोस्तों यहाँ पर है KreditBee card का ऑप्शन, जिसमें भी हमें बारह सौ पचास रुपये की लिमिट मिली है। यहाँ पर आपको दस हज़ार रुपये तक की कोई भी एक लिमिट मिल सकती है। मुझे बारह सौ पचास रुपये की लिमिट मिली है। दोस्तों इस लिमिट को हम बैंक अकाउंट में भी ले सकते हैं, लेकिन ये बैंक अकाउंट में लेने से पहले इस कार्ड को हमें एक्टिवेट करना होगा। तो एक्टिवेट करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको एक एक्टिवेट नाउ का ऑप्शन दिखेगा, तो सिंपल उस पर क्लिक करना है। तो आपके सामने दोस्तों KreditBee card आ जाएगा, जो कुछ इस तरीके से दिखेगा। दोस्तों इस कार्ड का यहाँ पर बेनिफिट बताया है कि आप इस कार्ड की लिमिट को अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकोगे और इस कार्ड से आप ऑनलाइन शॉपिंग भी कर सकोगे। थ्री इजी स्टेप में यहाँ पर आप इस कार्ड को एक्टिवेट कर सकोगे, जिसमें पहला बताया है कि एड योर बैंक अकाउंट, यानी कि यहाँ पर आपको अपना बैंक अकाउंट ऐड करना है। उसके बाद बताया है कि साइन एग्रीमेंट, उसके बाद यहाँ पर आपको एक एग्रीमेंट साइन करना होगा। और तीसरे स्टेप में बताया है कि एक्टिवेट KreditBee card, यानी कि तीसरे स्टेप में आपका KreditBee का कार्ड एक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों इस कार्ड के फीस एंड चार्ज भी बताया है, तो यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस कार्ड के फीस एंड चार्ज आएंगे, इसे आपको एक बार अच्छे से पढ़ लेना है। अब दोस्तों इस कार्ड को एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा एक्टिवेट KreditBee card, तो सिंपल उस पर क्लिक करना है। तो आपके सामने बैंक अकाउंट डिटेल ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा, जिसमें आपको अपना bank account number, bank account holder name और आईएफएससी कोड एंटर करना है और वेरीफाई करना है। तो आपके अकाउंट में एक रुपया भेजा जाएगा और आपका बैंक अकाउंट वेरीफाई होगा। हमारा अकाउंट यहाँ पर पहले से ही ऐड है, जो यहाँ पर आप देख सकते हो। आपका भी अकाउंट ऐड हो जाने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपका अकाउंट शो करेगा। यहाँ से आप दूसरा कोई भी बैंक अकाउंट भी ऐड करना चाहे तो कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर हमें सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे कंटिन्यू करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन होगा। यहाँ पर बताया है कि digital sign with face ID, हमें यहाँ पर फेस आईडी द्वारा डिजिटल साइनिंग करना है। तो यहाँ पर सिंपली प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही प्रोसीड पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने एग्रीमेंट पूरा आ जाएगा। तो उसे नीचे स्क्रॉल करके एक बार अच्छे से पढ़ लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा continue to sign loan document, तो सिंपल उस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट ओटीपी इन साइन पर क्लिक करना है। तो आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको ये तीनों बॉक्स पर टिक करना है और साइन नाउ कर देना है। तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा और ओटीपी यहाँ पर ऑटोफिल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको सबमिट करना है। तो आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ये बता रहे हैं कि आपको अपनी फेस आईडी वेरिफिकेशन करानी है। अब तो फेस आईडी वेरिफिकेशन करने के लिए यहाँ पर सिंपली कंटिन्यू करना है। तो दोस्तों जैसे ही कंटिन्यू करोगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इंस्ट्रक्शन आ जाएगा कि कैसे आपको फेस वेरिफिकेशन कराना है। तो यहाँ पर आपको एक सेल्फी देनी होगी। दोस्तों आपकी सेल्फी यहाँ पर क्लियर होनी चाहिए, गॉगल्स या कैप नहीं पहनी होनी चाहिए। तो उसी तरीके से यहाँ पर आपको एक सेल्फी देनी है। सेल्फी देने के लिए यहाँ पर आपको प्रोसीड टू टेक सेल्फी पर क्लिक करना है। तो आपसे कैमरा की परमिशन पूछी जाएगी, तो इसे अलो कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही अलो करोगे तो आपके सामने फ्रंट कैमरा ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपनी सेल्फी क्लिक कर लेनी है। तो दोस्तों जैसे सेल्फी क्लिक करके अपलोड करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपका डिजिटल साइन सक्सेसफुल हो जाएगा। अब यहाँ पर सिंपली आपको प्रोसीड करना है। तो दोस्तों जैसे ही प्रोसीड करोगे तो यहाँ पर आपका एप्लीकेशन सबमिट होगा और थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और उसके बाद आपके सामने इस तरीके से पेज ओपन होगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपका KreditBee card activate हो रहा है। तो यहाँ पर सिंपली आपको रिफ्रेश पर क्लिक करना है।
रिफ्रेश पर क्लिक करने के बाद थोड़ा वेट कर लेना है, तो थोड़ी देर में ही यहाँ पर आपका KreditBee card एक्टिवेट हो जाएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो, पहले यहाँ पर एक्टिवेट नाउ का ऑप्शन आ रहा था, अब यहाँ पर विड्रॉ का ऑप्शन आ रहा है, यानी कि यहाँ पर हमारा कार्ड एक्टिवेट हो चुका है। अब हम इस लिमिट को चाहे तो विड्रॉ कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हम इस विड्रॉ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों हमारा कार्ड एक्टिवेट हो चुका है। यहाँ पर हमारे कार्ड नंबर का लास्ट का चार डिजिट मिल जाएगा, यहाँ पर हमारी लिमिट शो करेगी और यहाँ पर हमारी लास्ट ड्यू डेट शो करेगी। दोस्तों यहाँ पर रीपेमेंट डेट दी हुई है कि यहाँ पर हर महीने की 24 तारीख को बिल जनरेट होता है और 3 तारीख तक आपको इस बिल का रीपेमेंट करना होता है। यानी कि यहाँ से आप जो भी लिमिट यूज करोगे उस लिमिट का बिल हर महीने की 24 तारीख को जनरेट होगा और उसके अगले 3 तारीख तक आपको रीपेमेंट करना होगा। तो यहाँ पर आप 1 से 3 तारीख के अंदर इस लिमिट का यूज करते हो तो यहाँ पर आपको एक महीने का टेन्योर मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर एक विड्रॉ टू बैंक का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ से आप अपनी लिमिट को बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हो। यहाँ पर जैसे ही आप विड्रॉ टू बैंक अकाउंट में क्लिक करोगे तो आपके सामने पूरा फीस एंड चार्ज आ जाएगा कि कितनी अमाउंट विड्रॉ करने पर आपको कितना चार्ज लगेगा, पूरा चार्ज स्ट्रक्चर आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप अपने इस लिमिट का जो यूज करोगे उसका रिपे भी कर सकोगे। यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिखेगा मैनेज कार्ड, तो सिंपली दोस्तों मैनेज कार्ड पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर पहले आपका कार्ड डीएक्टिवेट रहेगा। इस कार्ड का यूज करने के लिए यहाँ पर आपको इस कार्ड को इनेबल करना होगा। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पर आप इनेबल पर क्लिक करके यहाँ पर सेव चेंज पर क्लिक कर देना है, तो आपका कार्ड इनेबल हो जाएगा। अब दोस्तों अपने कार्ड का पूरा नंबर, सीवीवी और एक्सपायरी डेट देखने के लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा व्यू कार्ड, तो सिंपली उस पर क्लिक करना है। तो जैसे व्यू कार्ड ऊपर क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पर आपको एंटर करना है और सबमिट पर क्लिक करना है। तो आपके सामने आपका पूरा कार्ड आ जाएगा जिसमें यहाँ पर आपका कार्ड का नंबर दिखेगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा व्यू सीवीवी, उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपकी सीवीवी नंबर और एक्सपायरी डेट दिख जाएगी। यहाँ पर दोस्तों इस कार्ड नंबर को कॉपी करने का ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ से आप अपने नंबर को कॉपी करके कहीं भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर कोई भी सामान खरीद सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको होम पेज में आ जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऑफर। तो जैसे ही ऑफर पर क्लिक करोगे तो आपके सामने दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी ऑफर आ जाएगी, जहाँ से आप इस कार्ड का यूज करके कोई भी सामान डिस्काउंट के साथ परचेस कर सकते हो। तो यहाँ पर सब ब्रांड आपको दिख जाएगी, उसमें आपको कितना डिस्काउंट मिलेगा वो भी दिख जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि हर ऑफर के नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है KreditBee card, यानी कि यहाँ पर आप KreditBee card से कोई भी सामान परचेस करोगे तो उस पर डिस्काउंट मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे ब्रांड है जिसमें यहाँ पर आपको KreditBee card पर डिस्काउंट देते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप KreditBee card को एक्टिवेट कर सकते हो और उसके बाद अपनी लिमिट को आप बैंक में भी ट्रांसफर कर सकते हो और शॉपिंग भी कर सकते हो। और दोस्तों KreditBee एक आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी कंपनी है और यहाँ पर ये लोन भी प्रोवाइड करती है। अगर आप लोन लेना चाहते हो तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखा है, आप आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हो, अन्यथा यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगी, वहाँ पर क्लिक करके भी आप लोन के लिए वीडियो देख सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों अब मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।